नमस्कार, Chanakya IAS academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि महिलाओं के प्रति होने वाले अपराधों पर लोगों की प्रतिक्रिया पक्षपातपूर्ण होती है, कथन की समीक्षा करें। और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है celebrate विथ Caution. इस संपादकीय को लिया गया है Financial Express से और यह संपादकीय GS paper सेकंड में शामिल विषय न्यायपालिका और शासन प्रणाली में उनकी भूमिका के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है the sexist playbook, इसे लिया गया है Indian Express से और यह संपादकीय GS paper फर्स्ट में शामिल विषय सामाजिक सशक्तिकरण के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है after losing 21 trillion rupees time to relook the PSU policy, इसे भी लिया गया है Financial Express से और यह संपादकीय GS paper थर्ड में शामिल विषय औद्योगिक नीति में परिवर्तन से संबंधित है। इन तीनों संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व एक नजर हम डालते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था आखिर उसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में अस्पृश्यता निवारण समिति की शुरुआत निम्न में से किसने की थी? चार ऑप्शन है, A doctor Ambedkar, B Jyotiba Phule, C Ramadevi Chaudhary और डी विनोबा भावे। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी रमा देवी चौधरी। देखिए, रमा देवी चौधरी ने गांधी जी के इंस्ट्रक्शन में अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए अस्पृश्यता निवारण समिति की शुरुआत की थी, जिसका बाद में नाम बदलकर हरिजन सेवा संघ कर दिया गया। रमा देवी चौधरी उड़ीसा से थी और ये स्वतंत्रता सेनानी के साथ-साथ समाज सुधारक भी थी। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है celebrate विथ Caution, और इस संपादकीय का आधार है कलकत्ता उच्च न्यायालय के द्वारा दुर्गा पूजा से संबंधित आदेश। एक जनहित याचिका की सुनवाई के दौरान कलकत्ता उच्च न्यायालय ने यह आदेश दिया कि जो छोटे पांडाल हैं उन छोटे पांडाल का जो क्षेत्र है उस क्षेत्र से आगे 5 मीटर तक जो विस्तार है, और जो बड़े पांडाल हैं उस बड़े पंडाल का जो क्षेत्र है उस क्षेत्र से आगे जो 10 मीटर का विस्तार है तो वह नो एंट्री जोन होगा।
वहीं उच्च न्यायालय ने यह भी आदेश दिया कि छूट मिलेगी इस नो एंट्री जोन में प्रवेश की। किनको? तो छोटे पंडाल में पुजारी और आयोजकों सहित 15 लोगों को और बड़े पंडाल में पुजारी और आयोजकों सहित 25 से 30 लोगों को। और यह जो आदेश दिया गया कलकत्ता उच्च न्यायालय के द्वारा, यह राज्य के चौंतीस हजार पूजा समितियों पर लागू होता है। हालांकि उच्च न्यायालय के इस आदेश के बाद दुर्गोत्सव फोरम के द्वारा रिव्यू पिटीशन जारी किया गया और कलकत्ता उच्च न्यायालय ने इस रिव्यू पिटीशन पर पुनर्विचार किया और जो आदेश जारी किए गए थे उसमें थोड़े बहुत बदलाव किए हैं। अब देखिए कि पश्चिम बंगाल के सरकार के द्वारा भी गाइडलाइन जारी किया गया है जिसका नाम है general guidelines for Durga Puja 2020। और यह जो गाइडलाइन जारी किया गया है वह जारी किया गया है कोरोना महामारी के संदर्भ में, ताकि कोरोना वायरस का प्रसार कम से कम हो। तो इस गाइडलाइन में यह बात कही गई है कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करेंगे, मास्क पहनेंगे और सैनिटाइजर का प्रयोग करेंगे। लेकिन इस गाइडलाइन को लागू कराने के लिए राज्य के पास पर्याप्त मात्रा में पुलिस बल मौजूद नहीं है। इसी को देखते हुए कलकत्ता उच्च न्यायालय ने अपनी तरफ से आदेश जारी किया ताकि कोरोना महामारी का जो संक्रमण का जो खतरा है तो वह कम से कम हो सके। अब हम एक बार पश्चिम बंगाल में कोरोना की जो स्थिति है उस पर नजर डालते हैं। देखिए, अभी तक पश्चिम बंगाल में कोरोना वायरस के कारण 6119 लोगों की जान जा चुकी है। प्रतिदिन 3992 मामले कोरोना के आ रहे हैं और अभी तक जो कुल मामला हुआ है कोरोना का वह कितना हुआ है, 3.25 लाख। और अंतिम सात दिनों के अगर डेटा पर नजर डालें तो कोरोना वायरस के कारण चार सौ सैंतीस लोगों की मृत्यु हो चुकी है और सत्ताईस हजार नए मामले दर्ज हुए हैं। अगर संपूर्ण देश की बात की जाए कोरोना वायरस के संदर्भ में तो अभी कोविड नाइनटीन का मामला नियंत्रित दिखता है। तो इस समय कलकत्ता उच्च न्यायालय के द्वारा दुर्गा पूजा के संदर्भ में जो आदेश दिया गया है, जिसका उद्देश्य कोरोना महामारी के प्रसार को रोकना है, यह काफी प्रशंसनीय है। कलकत्ता उच्च न्यायालय का यह कदम इसलिए प्रशंसनीय है क्योंकि विभिन्न प्रकार के अध्ययन और डेटा विश्लेषण में यह पाया गया है कि कोविड नाइनटीन महामारी का प्रसार वहां ज्यादा देखा गया है जहां पर कि सामुदायिक उपस्थिति इंडोर प्लेसेस में हुई है। मतलब यहां पर यह है कि इंडोर प्लेसेस में जो सामुदायिक उपस्थिति हुई तो इस प्रकार की सामुदायिक उपस्थिति ने कोरोना महामारी के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
अगर London School of Hygiene and Tropical Medicine analysis पर गौर करें तो इस एनालिसिस में 1500 आयोजनों का अध्ययन किया गया था। इन 1500 आयोजनों का अध्ययन इसलिए किया गया था क्योंकि इन आयोजनों के बाद कोरोना महामारी के प्रसार में तेजी आई थी और इस एनालिसिस में पाया गया कि ज्यादातर जो यह 1500 आयोजन थे वह इंडोर आयोजन थे। और अगर हम दुर्गा पूजा पंडाल की संरचना की बात करें तो यह लगभग ढका हुआ क्षेत्र होता है और इसमें वेंटिलेटर की बात करें तो वह ना के बराबर होता है। तो काफी हद तक यह एक प्रकार का इंडोर आयोजन है और इस इंडोर आयोजन में अगर बड़ी मात्रा में लोगों की उपस्थिति होगी तो कोरोना महामारी के संक्रमण का खतरा काफी बढ़ जाएगा। लेकिन अब इसका यह अर्थ भी नहीं है कि आउटडोर में अगर सामुदायिक उपस्थिति हो तो वायरस प्रसार का खतरा नहीं है। सामुदायिक उपस्थिति अगर आउटडोर में भी हो तो वायरस प्रसार का खतरा है, क्योंकि महाराष्ट्र में गणेश चतुर्दशी के बाद कोरोना वायरस के संक्रमण का जो प्रसार है उसमें तेजी देखी गई। कैसे, जरा उस पर गौर कीजिए। 22 अगस्त से 2 सितंबर के बीच में गणेश चतुर्दशी मनाया गया और इस अवधि में प्रतिदिन संक्रमण का जो दर था वो कितना था, 0.87%। वहीं गणेश चतुर्दशी की समाप्ति के बाद के अगले अगर हम अवधि की बात करें 3 सितंबर से 17 सितंबर के बीच में, तो प्रतिदिन संक्रमण का जो दर है वो देखें उसमें वृद्धि हुई और यह कितनी हुई, 1.21%। वहीं आईआईटी हैदराबाद और कानपुर के संयुक्त अध्ययन में यह बताया गया कि केरल में ओनम के बाद जो संक्रमण है उस संक्रमण की प्रोबेबिलिटी जो है उसमें 32% की वृद्धि देखी गई। तो अगर हम समीक्षा करें इस आदेश की, हाईकोर्ट के द्वारा जो आदेश दिया गया है, तो देखें हाईकोर्ट का यह आदेश पंडाल के एक निश्चित सीमा के बाद लागू नहीं होता है। तो इसका अर्थ यहां पर है कि वहां तो सामुदायिक उपस्थिति होगी। वहीं आगे देखिए कि दुर्गा पूजा के इस अवसर पर रेस्टोरेंट में, शॉपिंग मॉल में और सिनेमा हॉल में लोगों की उपस्थिति बढ़ेगी। उसके अलावा जब लोगों की उपस्थिति ज्यादा होगी तो ट्रैफिक भी प्रभावित होगा और जब ट्रैफिक प्रभावित होगा इसका मतलब है कि वहां सड़कों पर भी और गलियों में भी लोगों की उपस्थिति पहले की तुलना में काफी ज्यादा देखी जाएगी। तो अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि हाई कोर्ट का जो दिशा निर्देश है, जिसका उद्देश्य या कि कोरोना महामारी के संक्रमण को रोकना है, उसके प्रसार को रोकना है, तो उसको सफल तब बनाया जा सकेगा जब आयोजक और आम लोग उसका पालन करें। यहां यह भी बात सही है कि किसी भी त्योहार का केवल धार्मिक महत्व नहीं होता है, बल्कि उसका सामाजिक और आर्थिक महत्व भी होता है। वह ऐसे कि त्योहार के दौरान जब व्यक्ति आपस में मिलते हैं तो मिलने की इस प्रक्रिया में सामाजिक सौहार्द में वृद्धि होती है। वहीं त्योहार के दिनों में व्यक्ति या समाज पहले की तुलना में ज्यादा खरीदारी करता है और खरीदारी की इस प्रक्रिया से बाजार में आर्थिक गतिशीलता में वृद्धि होती है। परंतु वर्तमान समय में यह आवश्यक है कि विश्वास और आस्था का जो यह प्रदर्शन है वह व्यक्तिगत स्तर पर किया जाए, क्योंकि इसी के आधार पर हम कोरोना महामारी के प्रसार का जो खतरा है उसको कम कर सकते हैं और यह बात तो भगवान भी समझ सकते हैं। तो इस संपादकीय में हमने दुर्गा पूजा जो कलकत्ता में विशेषकर मनाया जाता है, हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है, तो वहां पर लोगों की भीड़ ना बढ़े और कोरोना महामारी संक्रमण का नया खतरा ना उत्पन्न हो, उसके लिए कलकत्ता उच्च न्यायालय के द्वारा आदेश दिए गए और उसी आदेश के संदर्भ में हमने अपने पहले संपादकीय के विभिन्न आयामों पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। हमारा जो दूसरा संपादकीय है इसका शीर्षक है the sexist playbook और इसका आधार क्या है? इसका आधार है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस नेता कमलनाथ के द्वारा बीजेपी की महिला उम्मीदवार पर की गई टिप्पणी। देखिए मामला क्या है? मामला यह है कि मध्य प्रदेश में उपचुनाव हो रहे हैं और इस उपचुनाव में कांग्रेस नेता कमलनाथ के द्वारा जो बीजेपी उम्मीदवार है उस उम्मीदवार के विरुद्ध अपमानजनक टिप्पणी की गई और कांग्रेस नेता के द्वारा यह जो टिप्पणी की गई उस टिप्पणी को कांग्रेस के दल के द्वारा बचाव किया गया। हालांकि कांग्रेस के एक प्रमुख नेता ने कमलनाथ की इस टिप्पणी को गलत ठहराया, लेकिन उसके बावजूद भी कमलनाथ ने यह बात अंतिम तक कही कि उन्होंने जो कहा है वो गलत नहीं है। अब यहां महत्वपूर्ण यह है कि अपमानजनक टिप्पणी जो राजनीति में की जा रही है वह भारतीय राजनीतिक क्षेत्र के लिए कोई नई बात नहीं है। चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे वो जयललिता हो या स्मृति ईरानी हो या मायावती हो, इनके विरुद्ध समय-समय पर ओछी टिप्पणियां की जाती रही हैं। और यह जो ओछी टिप्पणियां हैं वह इंटरनेट के प्रयोग और सोशल मीडिया के बढ़ते प्रयोग के द्वारा इस प्रवृत्ति में तेजी देखी गई है। और इसका उदाहरण है 2019 के लोकसभा चुनाव में उड़ीसा के एक महिला उम्मीदवार का एक मॉर्फ वीडियो बनाया गया था और इस प्रकार की यह जो प्रवृत्ति है वह हाल के दिनों में और बढ़ती जा रही है। और भारतीय राजनीति में यह जो प्रवृत्तियां बढ़ रही है वह किसी एक दल के द्वारा नहीं, लगभग सभी दलों के द्वारा ऐसी हरकतें की जा रही है। और जब यह घटना घटित होती है तो जिस दल के नेता के द्वारा इस तरह की हरकतें की जाती है, इस तरह के बयान दिए जाते हैं, तो वह दल अपने नेता के बचाव में कूद पड़ता है। और सबसे दुखद बात तो यहां पर यह है कि चाहे वो महिला उम्मीदवार हो, चाहे वो महिला विधायक हो या महिला सांसद हो, जब उनके ही पार्टी के किसी पुरुष नेता के द्वारा इस तरह के कार्य किए जाते हैं तो फिर यह महिला उम्मीदवार, महिला विधायक और महिला सांसद अपने उसी अपनी पार्टी के उस नेता का बचाव करते हुए दिखती हैं, जो काफी दुखद बात है। अब आगे यहां पर यह है कि अपमानजनक और अश्लील टिप्पणी लगभग हर एक क्षेत्र में देखी जा सकती है, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो सामाजिक सांस्कृतिक हो या वो आर्थिक हो।
और इस प्रकार की प्रत्येक अपमानजनक और अश्लील टिप्पणियां हमेशा नेता और बाहुबली ही नहीं करते हैं, बल्कि समाज में जो आम लोग हैं उनके द्वारा यह कार्य किया जाता है। चाहे राह पर गुजरने वाली महिलाएं या लड़कियां हों, उन पर वो ओछी टिप्पणी करते हैं। कार्यस्थल पर जो महिलाएं होती है उनके विरुद्ध ओछी टिप्पणियां देखने को मिलती हैं और कभी-कभी तो घरों में भी इस प्रकार की टिप्पणियां करते हुए पुरुष सदस्य दिखते हैं। और ये वैसे पुरुष हुए जो कि नेता और बाहुबली नहीं होते हैं, बल्कि ये आम लोग होते हैं। यहां दो प्रकार की मानसिकता कार्य करती है। पहली सामंती सोच, जो पितृसत्तात्मक अवधारणा पर आधारित है, जिसमें महिलाओं को लेकर एक अलग ही दृष्टिकोण है। वहीं जो दूसरी मानसिकता है वह आम लोगों की वैसी मानसिकता है जिसमें महिलाओं के प्रति जो घटनाएं होती हैं उस घटना का विश्लेषण वो अपनी व्यक्तिगत राजनीतिक विचारधारा के अंतर्गत करते हैं, जिसमें आम लोग भारतीय संविधान के अंतर्गत जो प्रस्तावना में भाषा है कि हम भारत के लोग, उससे भिन्न एक पार्टी कार्यकर्ता की भूमिका निभाते हैं। देखिए, भारत की महिलाएं इस प्रकार की सोच के प्रति सजग हो चुकी हैं। यही कारण है कि इस विपरीत परिस्थितियों में भी भारतीय महिलाएं प्रत्येक क्षेत्र में अपनी मजबूत उपस्थिति को दर्ज कराने में प्रयासरत हैं। तो इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से भारतीय महिलाओं के विरुद्ध जो ओछी और अपमानजनक टिप्पणियां की जाती है उसके कारणों को देखा। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है time to relook the PSU policy. इसका आधार क्या है? इसका आधार है सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम से संबंधित रणनीतिक क्षेत्र नीति। पहले हम जानते हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम आखिर है क्या। तो सामान्य रूप में सरकारी कंपनी को सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम कहते हैं या सरकार के स्वामित्व वाली कंपनी को सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम कहते हैं। तो मामला यह है कि वित्त मंत्री ने पिछले सोमवार को यह बयान दिया कि वित्त मंत्रालय सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम से संबंधित रणनीतिक क्षेत्र एवं गैर रणनीतिक क्षेत्र की स्पष्ट पहचान से संबंधित प्रस्ताव को मंत्रिमंडल के समक्ष पेश करेगी। और यह जो नीति है सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम से संबंधित, इसका उद्देश्य है कि सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम में उत्पादन एवं उत्पादकता में परिवर्तन। इसी वर्ष मई महीने में वित्त मंत्री ने सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम से संबंधित नई नीति के प्रारूप की घोषणा की थी, जिसके अंतर्गत देखिए कि जो सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम है उसका विभाजन दो भागों में किया जाएगा, रणनीतिक क्षेत्र और गैर रणनीतिक क्षेत्र। जो रणनीतिक क्षेत्र है इसके अंतर्गत जो कुल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स होंगे या कुल सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम होंगे उनकी संख्या न्यूनतम एक और अधिकतम चार होगी।
और अगर किसी क्षेत्र में, अगर रणनीतिक क्षेत्र से ही संबंधित अगर जो क्षेत्र है उसमें अगर सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रमों की संख्या चार से ज्यादा होगी तो फिर क्या किया जाएगा कि उस सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम को जो कि चार से ज्यादा होगा उसे किसी दूसरे सार्वजनिक क्षेत्र में उसका विलय कर दिया जाएगा या उसका निजीकरण कर दिया जाएगा। वहीं रणनीतिक क्षेत्र से भिन्न जो गैर रणनीतिक क्षेत्र होगा उस गैर रणनीतिक क्षेत्र में मौजूद जो सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम होंगे उसका या तो आपस में विलय कर दिया जाएगा या उसका निजीकरण कर दिया जाएगा। अब यहां महत्वपूर्ण मसला यह है, महत्वपूर्ण सवाल यह है कि यह जो नीति जिसकी चर्चा बार-बार वित्त मंत्री के द्वारा की जाती है, तो यह आखिर लागू कब होगी और अगर लागू होगी तो किस रूप में होगी? मतलब ये कि कौन-कौन से पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स या सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम रणनीतिक क्षेत्र में होंगे और कौन-कौन से गैर रणनीतिक क्षेत्र में होंगे। अब उसी के संदर्भ में संपादकीय में कुछ क्षेत्रों का जिक्र किया गया है। जैसे देखिए, अब यहां पर बात की गई है एयर इंडिया की। एयर इंडिया में सरकार विनिवेश के लिए कई वर्षों से प्रयासरत है और यह जो नई नीति की घोषणा जो मई माह में की गई है, तो मई माह से पहले ही सरकार एयर इंडिया में विनिवेश कराने के लिए अपने तरीके अपना रही है। सरकार ने तो एयर इंडिया में विनिवेश से प्रगति करते हुए निजीकरण का मार्ग अपना लिया है, लेकिन उसके बावजूद भी एयर इंडिया में अभी भी विनिवेश या उसका निजीकरण नहीं हुआ है। तो उसका कारण क्या? उसका कारण यहां पर यह है कि सरकार यह चाहती है कि एयर इंडिया में अगर विनिवेश हो या उसका निजीकरण हो तो विनिवेश और निजीकरण करने वाली जो कंपनी है वह एयर इंडिया पर जो कर्ज का भार है उस कर्ज के भार को भी अपने सर पर ले ले। यही जो शर्त है, यही शर्त विनिवेश या निजीकरण के मामले में एक बहुत बड़ी बाधा है एयर इंडिया में। वहीं अब जरा बैंकों की बात करते हैं। देखिए कि जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, तो ये जो बार-बार बात हो रही है कि रणनीतिक क्षेत्र में न्यूनतम एक और अधिकतम चार, यही पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस होंगे। तो अगर न्यूनतम एक और अधिकतम चार ही पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस होंगे तो इसका मतलब क्या है कि जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं उन सारे बैंकों का आपस में विलय कर कर चार पब्लिक सेक्टर बैंक्स रखा जाएगा। वहीं एक उदाहरण यहां पर लिया गया है आईडीबीआई बैंक का। तो आईडीबीआई बैंक का निजीकरण सरकार को कर देना चाहिए था, वह इसलिए क्योंकि आईडीबीआई बैंक में अगर सरकार निजीकरण करती है तो उसके लिए संसदीय अनुमोदन की आवश्यकता नहीं पड़ती है।
लेकिन हुआ क्या है? हुआ यह है कि आईडीबीआई बैंक का जो शेयर है उसे किसी निजी विक्रेता ने नहीं खरीदा है, बल्कि एलआईसी ने खरीदा है। एलआईसी का आईडीबीआई में हिस्सा कितना है? इक्यावन प्रतिशत है। चलिए अब हम बात करते हैं तेरह बड़े पेट्रोलियम कंपनियों की। देखिए यहां भी फिर वही सवाल है क्या कि रणनीतिक क्षेत्र में कितनी कंपनियां रहनी चाहिए? चार। तो फिर सवाल वही है, तो इसका मतलब है कि चार के बाद जो नौ कंपनियां क्या उनको बेच दिया जाएगा या फिर उनका आपस में विलय करके चार कंपनियां बना दी जाएगी। संपादकीय में एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर प्रकाश डाला गया और वो महत्वपूर्ण मसला क्या है? वह है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स का बाजार मूल्य। और उस बाजार मूल्य में पिछले छह वर्षों में गिरावट देखी गई है। 2014 ईस्वी में देश के सभी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स का बाजार मूल्य कितना था? 19.4 लाख करोड़ रुपए, जो 2020 में गिरकर कितना हो गया? 14.7 लाख करोड़ रुपए। संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि 2014 ईस्वी में सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम का जैसा प्रदर्शन था, अगर वैसा ही प्रदर्शन बना रहता तो वर्तमान में सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम का बाजार मूल्य होता कितना? 21.1 लाख करोड़ रुपए का। तो अगर 2020 में जो बाजार मूल्य है और 2014 के स्तर पर ही अगर सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम का प्रदर्शन वर्तमान में रहता, तो अगर दोनों के बीच हम तुलना करें तो हम यह कह सकते हैं कि 6 लाख करोड़ रुपए का प्रदर्शन के स्तर पर नुकसान हुआ है सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम का। वहीं व्यक्तिगत स्तर पर अगर हम देखें तो एसबीआई का देखें, एसबीआई का बाजार मूल्य 2014 में कितना था? 2.06 लाख करोड़ रुपए, और 2020 में कितना यह गिरा कितना? 1.82 लाख करोड़ रुपए। और यही गिरावट देखी गई है किसमें? ओएनजीसी में। उसके साथ ही कोविड 19 महामारी के कारण बीपीसीएल के निजीकरण और एलआईसी के लिस्टिंग की प्रक्रिया में भी देरी हो रही है। तो अब इस समय सरकार के लिए यह आवश्यक है कि एक ऐसे नीति का निर्माण करे ताकि पब्लिक सेक्टर जो अंडरटेकिंग है, सार्वजनिक क्षेत्र जो उपक्रम है, उसमें विनिवेश और निजीकरण जल्द से जल्द हो सके। तो इस संपादकीय के माध्यम से हमने सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम के विनिवेश और निजीकरण की क्या स्थिति है उस पर हमने चर्चा की है। अब आज का सवाल, सवाल है कि portraits of power half a century of being at ringside नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? चार ऑप्शन है, A Manmohan Singh, B N K Singh, C Karan Singh, D Shashi Tharoor. इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.